और barrage है, इनके बीच में हम डिफरेंस देखते हैं। If the major part or the entire ponding of water is achieved by raised crust and a small part or nil part of it is achieved by shutters then this barrier is known as weir. ठीक है, ये मतलब कि इस तरीके से क्रस्ट सिर्फ जो होगा मेजर पार्ट होगा उसका, और उसी से हम पॉन्डिंग वगैरह जो है मतलब पानी वगैरह रोक के रखेंगे, तो उसी को कहेंगे हम एक तरह से ये weir है, या फिर इसमें थोड़े से शटर्स बहुत कम हाइट के यूज़ किए जाएँगे, ठीक है। And if the most ponding is done by gates and a small is part or nil part is done by the raised crust then the barrier is known as barrage or a river regulator, ठीक है। अगर इसका उल्टा ठीक उल्टा होता है कि रेज्ड क्रस्ट जो है, क्रस्ट बहुत कम है और गेट्स बहुत ज़्यादा है, ठीक है, गेट्स जो है उसकी हाइट बहुत ज़्यादा है और क्रस्ट की हाइट बहुत कम है और पॉन्डिंग ज़्यादा से ज़्यादा गेट से ही होती है, तो अगर हम गेट से ही पॉन्डिंग मतलब होती है तो उसको हम बोलेंगे कि ये barrage है या फिर एक रिवर रेगुलेटर है, ठीक है। तो अब इसकी एक और डिफरेंस ये है कि if most of ponding or the entire ponding is done by the permanent raised crust as in a weir then the efflux cause during high flood is quite high. अगर पॉन्डिंग सारी की सारी जो है वो क्रस्ट से की जाएगी तो एफ्लक्स जो होगा वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा हाई फ्लड के टाइम पे, ठीक है। If most of the ponding is done by gates as in a barrage, then the gates can be opened during high floods and the efflux will be nil or minimum. Better control upon the river flow, जिसकी वजह से बेटर कंट्रोल होगा, मतलब कि एफ्लक्स बहुत कम हो जाएगा हाई फ्लड्स के टाइम पे और रिवर फ्लो पे कंट्रोल अच्छा होगा। मतलब एक तरह से अगर वाटर लेवल सपोज बहुत ज़्यादा हाई हो गया तो यहाँ तक पहुँच गया तो हम गेट्स को ओपन करेंगे कि वाटर लेवल जो है वो नॉर्मल पहुँच जाएगा जितना उसको होना चाहिए, ठीक है, वो नॉर्मल वाटर लेवल हो जाएगा। बट अगर वहीं पे परमानेंट स्ट्रक्चर होगा तो वाटर लेवल को हम आ, मतलब कि गेट्स ओपन भी करेंगे, गेट्स बहुत कम है या फिर शटर्स बहुत कम है, शटर्स को ओपन भी करेंगे तो भी कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, वाटर लेवल उतना मतलब नॉर्मल नहीं हो पाएगा, ठीक है, ये एक डिफरेंस है। अब barrage जो है are most invariably constructed these days on all the important rivers, ये ज़्यादातर आजकल यूज़ किए जाते हैं, प्रेफर किए जाते हैं।